अलो फ्रेंड्स जैहिंद एससे जीडी के लिए बहुत सरा बेकिंसी निखला है जिस बंदे नाया है जो पता नहीं है ऑनलेन स्टार्ट हो चुका है इसमें मैं प्रक्टिकली कर दिखाऊंगा पेपर के साथ बेकिंसी कितना है मेल फिमेल दोनों के लिए जो बंदा नाया है म मेल और खिमेल दोनों के लिए वेकिंसी से एट ऑफ ओनलाइन अप्लिकेशन सत्रा जुलाई से स्टार्ट है उसके आपका जो बेक्जाम होगा वो कॉम्पूराइज हो जाएगा उसके बाद आपका वेकिंसी वेकिंसी है आपका मेल के लिए 22,424 ये मेल के लिए और फिमेल के लिए है 2,847 टोटल वेकिंसी 25,271 तो बहुत ज़ा वेकिंसी बहुत सा मुखाय मिला जो बंदे इंट्रेस्ट है वो बिलकुल भी डिले ना करें आपका कॉलिफिकेशन कम से कम टेंथ पास होना चाहिए आपका एज लिमीट जेनरल कैंडिएट के लिए 8,23 ओबीची कैंडिएट 18,26 और S.C.S.T. कैंडिएट के लिए 8,28 तो इस तरह से जो भी आपका एज देख लेना से से सर्टिफिकेट में फॉर जेनरल ओवी सी रेजटिशन फीश हंडेट टूपीश मेल फिमेल फिमेल S.C.S.T. कैंडिएट नील आपका सेलेक्शन प्रोसेसिंग किस तरह होगा फार्स्टेज में आपका सबसे पहले कॉम्पूटर बेस एग्जाम आपका S.C. लेगा स्टाप सेलेक्शन कमिशन सेकेंड स्टेज आपका दूसरा स्टेज होगा होने के बाद आपका फिजिकल एफिशन सी टेस्ट पीटी होगा पीएस्टी बोलते हैं फिजिकल स्टांडर टेस्ट इसके बाद नेक्स्ट हो जाएगा आपका मेडिकल एग्जमिनेशन फिर फॉर्थ लास्ट में आपका फ के लिए 5 km 24 मिनट और 1.6 km होगा तो 6 1.5 6 1.5 मिनट दे रखा है और फिमेल के लिए 1.6 याने की शाड़े 8 मिनट का रणिंग होगा और अगर फिमेल 800 मिनट रानिंग करता है तो 4 मिनट में होगा तो आप उस तरह से जो भी मेल और फिमेल प्राक्टिस कर रहे हो तो आपना टाइम भी नोट किया करो प्राक्टिस में फिजिकल स्टर्डर टेस्ट उसके बाद के टेगरी आपका ओल केंडिडेट ओभार ओल इंडिया होना चाहिए और फिमेल के लिए 157 और मेल के लिए चेस्ट 80 नोर्मल आपका एक्सपेंडेशन 5 सेंटी होता है तो आपका 582,85 जेनल केंडिडेट और नोर्थीस स्टेट के लिए हाइट मेल 162.5 और फिमेल के लिए 152.5 मेल का चेस्ट 82,85 एस्टी कंडिडेट नोर्थीस्ट 157 हाइट मेल के लिए फिमेल के लिए 147.5 और चेस्ट होगा मेल के लिए 762.81 तो इस तरह से आपका टेस्ट बगर होगा आप अपने आपको तैरी करो अभी भी टाइम है जिसने ओनलेन कर रहे हो फिजिकल में ध्यान दिया करो और कुछ बात होता है डाउट होता है तो आप मेरे को कॉमेंट करके पूछ सकते हों थैंक यू